हेलो एवरीवन, आज है 1st April और 1st April के current affairs को देखेंगे हम लोग वन बाय वन। आज बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन current affairs हमें देखने को मिला। मेरा जो सोर्स होता है वो PIB India, press information bureau, जो कि एक गवर्नमेंट विंडो है, साथ में ही the Hindu and as well as Indian Express को मैं यूज़ करता हूँ। अगर आपको उसकी पीडीएफ चाहिए you can join my Telegram channel I S P simplified. तो स्टार्ट करते हैं without any delay, without any next thing. तो आज हमारा पहला current affairs क्या है कि आज ओडिशा डे है, उड़ीसा का स्टेटहुड डे है 1 अप्रैल 1936। कुछ इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड्स पे चलते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या हुआ था, अ, 1911 में दिल्ली दरबार लगा था। 1912 में बिहार को बंगाल प्रोविंस से अलग किया गया था। 1912 में बंगाल, बिहार को बंगाल प्रोविंस से अलग किया गया था 22 मार्च 1912 को। उसके बाद जो बंगाल, जो बिहार प्रोविंस बना था कंप्लीट, उसमें से 1 अप्रैल 1936 को उड़ीसा अलग हुआ था on the basis of political and linguistic basis, 1 April 1936 को। और अगर हम बिहार को सेपरेट करने की बात करें तो वहाँ पे सच्चिदानंद सिन्हा, इन लोगों का बहुत बड़ा रोल था। लिंग्विस्टिक बेसिस पे उड़ीसा 1 अप्रैल 1936 को अलग हुआ था बिहार से, तो उस दिन ही उड़ीसा डे सेलिब्रेट किया जाता है 1 अप्रैल को, उस दिन से, और इस डे को उत्कल दिवस भी कहते हैं। अब इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। देखिए, सबसे पहले चीज़ आपको जानना है कि इस डे को हम लोग उत्कल दिवस कहते हैं, ठीक है। ये हर साल सेलिब्रेट किया जाता है 1 अप्रैल को उड़ीसा स्टेटहुड डे के मौके पे। उसके बाद उड़ीसा को कार्व आउट किससे किया गया था? पॉलिटिकली सेपरेट किया गया था under the British rule on linguistic basis. याद रखिएगा, लिंग्विस्टिक बेसिस पे इसको कार्व आउट किया गया था। अगर हम लोग बात करें ओडिया स्पीकिंग जो लोग थे, जो डिस्ट्रिक्ट्स थी बिहार में एंड उड़ीसा में, उसको एक जगह सेग्रीगेट किया गया था। साथ में ही कोरापुट एंड गंजाम, ये दो डिस्ट्रिक्ट्स थे जो कि मद्रास प्रेसिडेंसी में फॉल करते थे, इनको भी मिलाया गया था उड़ीसा में, ठीक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा उड़ीसा के अभी करंट सीएम कौन है और वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा एक्टिवली पार्टिसिपेट कीजिए, आपको बहुत अच्छी कंटेंट मिलने वाली है। अब चलते हैं आज हमारा आज का दूसरा current affairs पे। पासपोर्ट इंडेक्स की बात कर लेते हैं। पासपोर्ट इंडेक्स आपको पता होगा बहुत सारे पैरामीटर्स को यूज़ करके बनाया जाता है, जैसे हेनले पासपोर्ट इंडेक्स होता है और भी बहुत सारे पासपोर्ट इंडेक्स होते हैं जिसमें इंडिया की रैंकिंग पता चलती है कि वो फ्रीली कितने कंट्रीज में मूव कर सकता है अपने वीज़ा, अपने विदाउट एनी कंसर्न वीज़ा। तो अब देखते हैं पासपोर्ट इंडेक्स में पॉइंट में अगर देखें तो इंडिया ने, इंडिया की रैंक है वन फोर्टी फोर्थ और ये टॉप किया गया है यूनाइटेड अरब एमिरेट के द्वारा, ठीक है। तो इंडिया 6 स्टेप पीछे गया है, 144 पोजीशन आया है। लास्ट ईयर अगर हम लोग बात करें 2022 की तो इसकी थी 138। यह जो पासपोर्ट इंडेक्स 2023 है ये पब्लिश किया जाता है, ये आपको याद रखना है किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है। तो ये पब्लिश किया जाता है फिनेंशियल एडवाइजरी सर्विस फर्म जिसका नाम है आर्टन कैपिटल। ये नेम आपको याद रखना है कि आखिर ये करता क्या है। ये टोटल कंट्रीज को रैंक आउट करता है, लगभग इसमें 199 कंट्रीज को इंक्लूड किया गया है, जिसमें इंडिया की रैंक 144 है, जो कि आप समझ सकते हो पुअर है।
अगर हम लोग इनके बेस को समझें कि यार ये किस बेसिस पे कैलकुलेट करती है, करते हैं प्रोविजंस को, जैसे कि visa free visit, visa on arrival and e visa अगर वो तीन दिनों में यूज, यूज कर लिया जाए, एंड इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन कि कैसे किसी कंट्रीज में अगर हम ट्रैवल कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉनिकली हम ट्रांसफर कर सकते हैं without any hard copy of any visa that we have provided by the concern authority. साथ में ही तो ये सारे पैरामीटर्स हैं, आपको ध्यान रखना है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडियंस जो है ना वो 59 कंट्रीज में फ्रीली मूव कर सकते हैं बिना किसी वीज़ा के। 59 कंट्रीज में आप मूव कर सकते हो बिना किसी वीज़ा के। आपकी रैंक 144 है, लास्ट ईयर 138 था, और ये पब्लिश किया था आर्टन कैपिटल के द्वारा, द पासपोर्ट इंडेक्स 2023। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग अब। चलिए अब समझते हैं कुछ। चाइना की बात कर लें, आप, आपको लगेगा कि चाइना की रैंक 118 है, तो आप सोचोगे अरे चाइना की रैंक 118 कैसे हो सकती है, चाइना तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली स्ट्रांग है। तो देखिए चाइना भी कुछ relatively lower compare to other जो लार्ज इकोनॉमीज हैं उनसे काफ़ी पीछे है, उसकी भी रैंक 118 है, और पासपोर्ट इंडेक्स इंडिविजुअल रैंकिंग में भी ये काफ़ी पीछे है। देखिए एक चीज़ आपको समझ में आना चाहिए, इन चीज, इस तरह की जो रैंकिंग होती है ना, एक तो पहली बात आपको वेस्ट सुपरमेसी का कंसेप्ट भी पता होना चाहिए। वेस्ट सुपरमेसी का कंसेप्ट ये कहता है कि अगर कोई एशिया में कोई कंट्रीज बढ़ रही है तो उसको उसकी निगेटिवली, निगेटिव इमेज को आप और एक्सप्लॉइट करो, निगेटिव इमेज, इमेज को आप और स्प्रेड करो। इंडिया में अब देखिए एक छोटी सी इश्यू हुई राहुल गांधी के डिस्क्वालिफिकेशन को लेकर के, इंटरनल मैटर हमारा सलट जाएगा, आराम से वो सॉल्व हो जाएगा, सुप्रीम कोर्ट जाएगा, मैनेज हो जाएगा, कुछ ना कुछ तो होगा। लेकिन अब इसमें देखिए आप जर्मनी की रिव्यू आ गई, यूएसए की रिव्यू आ गई। ऐसा क्यों होता है पता है? जब भी कोई एक डेवलपिंग कंट्री अपने पूरे फुल पोटेंशियल से काम करना स्टार्ट करेगा ना, तो जो डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं उनको चुल मचेगा, यार ये इतना ज़्यादा कैसे वो हो रहा है। देखिए आप अगर पर्सपेक्ट से देखते हैं तो चाइना हमारा, आप कहोगे हमारे एनिमी स्टेट है, लेकिन अगर आप इसको ग्लोबल पैटर्न पे देखोगे तो एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है कि, कि एशिया का कोई कंट्री ऐसे डेवलप कर रहा है। आपको ये बात समझनी चाहिए कि अगर एशियन कंट्री, एशियन करेंसी अगर स्ट्रांग होता है तो वेस्टर्न, वेस्टर्नाइजेशन ऑफ जो यूरोपियन और अमेरिकन जो कंसेप्ट हर जगह लग रहा है, जैसे हम किसी भी चीज़ की बात करते हैं तो डॉलर में करते हैं, तो ये चीज़ों को रोकने के लिए हमारा जब एशियन कंट्री बढ़ता है तो इनके द्वारा मिस इन्फॉर्मेशंस, इनके द्वारा नेगेटिव इमेजेस को स्प्रेड किया जाता है। ठीक है, आप देखते हो कि बहुत सारे ऐसे न्यूज़ आउटलेट्स हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो एक तरीके से प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, छोटी-छोटी चीज़ों को, लोकल चीज़ों को आप उठा उठा के पूरे ग्लोबल लेवल पे दिखाते हैं ताकि उस कंट्री के बारे में नेगेटिव इंपैक्ट पड़े। वहाँ पे इकोनॉमिकल जो डायलिसिस होगा, इकोनॉमिकल जो काउंटर पार्ट होगा, वो आना वहाँ पे कम चाहें। ठीक है, तो इससे इकोनॉमिकल इंपैक्ट पड़ता है। अगर मानिए कोई एक आदमी बैठा है आपको रोम में, वो इंडिया के बारे में सुनता है कि किसी एक, किसी एक कम्युनिटी के लोगों को जला दिया जाता है, तो क्या वो कभी विजिट करेगा इंडिया? कभी विजिट नहीं करेगा। तो ये न्यूज़ पहुंचा कौन रहा है? आप देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि ये 100% नहीं होता है, लेकिन, लेकिन इस तरीके से भी नहीं होता है जिस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगर हम लोग एशिया की देख लें तो एशिया में साउथ के कोरिया की रैंक है ट्वेल्थ, इंडिविजुअल रैंकिंग, जो कि एशिया में सबसे टॉप पे और पूरे वर्ल्ड में ये एशिया की एकमात्र कंट्री है जो हाईएस्ट स्कोर लेके आई है, ठीक है ना। इसकी मोबिलिटी स्कोर है 174। मोबिलिटी स्कोर का कहने का ये मतलब हुआ कि कंप्लीट टोटल जो हम स्कोर ऐड करेंगे उससे मोबिलिटी स्कोर मिलेगी वीज़ा के लिए। अब यूएई ने टॉप किया है, इसकी मोबिलिटी स्कोर है 181। साथ में ही इसके बाद स्वीडन है, फिर जर्मनी, फिर Finland, Luxembourg, Spain, France, Italy. आप देख लो सारे यूरोपियन कंट्रीज हैं। आप ये भी कह सकते हो यूरोपियन इसलिए हैं क्योंकि वो तो काफ़ी अच्छे हैं, बिल्कुल अच्छे हो सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि एशिया कंप्लीट वेस्ट है, ठीक है। Netherland and Austria with joint mobility score 174। अभी अब इसके साथ साथ हम लोग कुछ और इंडेक्स की बात कर लेते हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023, इसमें इंडिया का रैंक है 85, इससे पहले से 83। 2022 में अगर हम 2021 की बात करें तो इसकी रैंक थी 87, ठीक है ना। तो टॉप किया गया है जापान के द्वारा। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में बात करें तो इंडिया की रैंक 126 है, टॉप किया गया है फिनलैंड के द्वारा एंड लास्ट किया गया है अफगानिस्तान के द्वारा। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स की बात कर लें तो टेररिज्म इंडेक्स कहने का ये मतलब होता है कि कोई भी कंट्री टेररिज्म से कितना इफेक्टेड है। इंडिया का रैंक है 13, टॉप किया गया अफगानिस्तान के द्वारा। अब आपको एक चीज़ और मैं वॉक बता देता हूँ कि जैसे इंडिया का हंगर इंडेक्स में देखो तो India even Pakistan and Sri Lanka से भी पीछे है, ठीक है। और रेस्पेक्टिव यू शुड नो कि इंडिया जो है श्रीलंका को काफ़ी हेल्प करता है, बहुत हेल्प किया है, बहुत ज़्यादा ही डॉलर्स में हेल्प किया है। तो आप समझ लो इन चीज़ों पे ऑथेंटिसिटी। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, हमें करंट अफेयर के वे से, हमें एजुकेशन के वे से वो जानना है, वो समझना है, वो उसको एक्सप्रेस करना है, ठीक है ना। चलिए अब एक बात कर लेते हैं ऑल वेदर कनेक्टिविटी, जो Srinagar Kargil Leh highway Zojila tunnel Asia का सबसे लॉन्गेस्ट रोड टनल है जिसको स्टार्ट किया जा रहा है। जोजिला ऑलरेडी स्टार्टेड है, लेकिन एक और वो मैं आपको बताता हूँ कौन सा। पहले चीज़ समझ लीजिए कि जब हम लोग श्रीनगर लेह या लद्दाख <clears throat> I am sorry Ladakh की बात करते हैं ना, तो हमें ऑल वेदर कनेक्टिविटी की इशू होती है। अब हम लोग इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए सबसे एक टनल का नाम क्या है, जेड मोर टनल। टनल का नेम आपको याद रखना है क्योंकि ये अब एग्जाम में आपको देखने को रेगुलर मिलने वाला है। ये कनेक्ट करता है गंगानीर एंड सोनामार्ग, जो कि श्रीनगर लेह हाईवे पे स्थित है। इसको इनॉग्रेट किया जाएगा अप्रैल 2023 में। ये बताया गया है रोड जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं हमारे हाईवे के नितिन गडकरी जी, ठीक है। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में ये किस कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं। उन्होंने कहा है कि नौ टनल्स को ये ओपन करेंगे, बिल्ड करेंगे, जो कि जम्मू एंड जम्मू एंड श्रीनगर के बीच में होगा, जो कि एशिया का लॉन्गेस्ट टनल जोजिला पे बनाया जाएगा और ये रेडी हो जाएगा अप टू 2024 तक। अब जेड मोर टनल के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। जोजी मोर टनल इसको कहते हैं, या अंडर कंस्ट्रक्शन टनल है जो लोकेटेड है Indian state of Jammu and Kashmir. साथ में ही इसके अगर लेंथ की बात कर ले तो ये 6.5 किलोमीटर लॉन्ग है, जो कि कहाँ से कहाँ है, गंगानीर एंड सोनामार्ग श्रीनगर लेह हाईवे पे है। यह टनल जो है वो बनाया जा रहा है, एल्टीट्यूड हाइट की बात कर ले तो 11,578 feet and will provide all weather connectivity to the Kashmir valley. चाहे वेदर कोई भी हो, टेम्परेचर कोई भी हो, स्नोफॉल हो रहा हो, लेकिन कनेक्टिविटी प्रोवाइड मिलेगी आपको।
मॉडर्न डे टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे, थर्मल रेडिएटर यूज़ करेंगे, जिससे हमारा स्नोफॉल हुआ तो भी हमारा रास्ता क्लियरेंस रहेगा, ठीक है ना। टनल जो होगा उसका टू लेन कैरेज वे होगा जिसको यूज़ किया जाएगा, which is being constructed using the latest tunnelling technology, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज होगी उसको यूज़ करके। यह जो प्रोजेक्ट है वो इंप्लीमेंट किया जाएगा by National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, जिसको एन एच I D C L कहते हैं, उनके द्वारा इसको बनाया जाएगा। यह जो टनल है वो टाइम को लगभग श्रीनगर और लेह जाने में लगभग चार घंटे के टाइम को बचाएगा, ठीक है। This is all about tunnel. अब हम लोग बात कर लेते हैं जोजिला पास के बारे में। अब बात हो रही है तो जोजिला पास को समझ लेते हैं। जोजिला पास जो है एक माउंटेन पास है, कहाँ से? जम्मू एंड कश्मीर के बीच में, और लोकेटेड है आपको एन एच वन के पास, नेशनल हाईवे वन के आसपास लोकेटेड है। यह कनेक्ट करता है श्रीनगर एंड कश्मीर वैली को लेह लद्दाख रीजन से। याद रखिएगा, श्रीनगर एंड कश्मीर वैली को, श्रीनगर जो कश्मीर वैली में स्थित है उसको लेह से कनेक्ट करता है जो लद्दाख रीजन में स्थित है। इसकी एलिवेशन की बात कर ले तो 3528 मीटर्स की हाइट है। अगर फिट में बात करें तो 11,575 हाइट है। यह सेकंड हाईएस्ट पास है श्रीनगर लेह नेशनल हाईवे पे फोटुला के बाद। फोटुला जो है वो सबसे हाईएस्ट पास है। मैं अभी पास की बात कर रहा हूँ, अगर हम लोग हाईएस्ट मोटरेबल पास की बात कर ले तो हाईएस्ट मोटरेबल पास उमलिंगला पास है, ठीक है ना। चलिए, और इस, इस पास को हम लोग आइस स्टॉर्म पास भी कहते हैं, इस बात का भी ध्यान रखना है। अगर हम लोग जोजिला टनल की बात कर ले, यह प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था ईयर 2018 में। यह longest and strategic bi directional tunnel होगा एशिया में। क्लियर है? चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नए करंट अफेयर पे। इंडिया टारगेट कर रहा है। अब देखिए, पहले इंडिया इंपोर्ट की बात करता था, एक्सपोर्ट वो डिफेंस में। हम लोग यूएसए पे डिपेंडेंट रहते हैं, रशिया पे डिपेंडेंट रहते हैं, जापान पे रहते हैं, कोरिया पे रहते हैं, लेकिन अब इंडिया टारगेट कर रहा है कि अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को लगभग चालीस हज़ार करोड़ बना दे बाई ईयर 2026। यह हमारे राजनाथ सिंह जो डिफेंस मिनिस्टर है उन्होंने ये कहा है कि इंडिया का टारगेट ईयर है 2026 कि वो आगे चलने, आगे आने वाले समय में 2026 तक चालीस हज़ार करोड़ की डिफेंस एक्सपोर्ट करे। डिफेंस एक्सपोर्ट करने का क्या मतलब होता है? जो इंडिजिनस डेवलप्ड डिफरेंट मटेरियल्स होंगे, इक्विपमेंट्स होंगे, उसको एनिमेशंस होंगे, उसको ट्रांसफर करेंगे दूसरे कंट्रीज में, उसको सेल करेंगे दूसरे कंट्रीज में, ठीक है ना। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा ट्वीट था, तो मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं हम लोग इसी में, इसके बारे में थोड़ा सा और बेसिक्स जान लेते हैं। <clears throat> तो उन्होंने एड्रेस किया कि कैसे एक राइजिंग इंडिया कॉन्क्लेव हो रहा था न्यू दिल्ली में, उन्होंने इसमें आकर के जो मार्च तीस दो हज़ार तेईस को हुआ उसमें राजनाथ सिंह ने इस चीज़ को एड्रेस किया, इस चीज़ को बताया, ठीक है। टारगेट हमारा फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड करोड़ का है 2026। आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, कभी-कभी एग्जाम में पूछ देगा। अगर हम लास्ट फ्यू ईयर्स की बात कर ले तो डिफेंस एक्सपोर्ट वैसे भी बढ़ा है, क्वांटम जंप लिया है। क्वांटम जंप कहने का मतलब होता है कि ह्यूज लीप जंप होता है। 900 करोड़ रुपीस से डायरेक्ट चौदह करोड़, चौदह हज़ार करोड़ का एक जंप लिया गया। आप समझ लीजिए 900 करोड़ से चौदह हज़ार करोड़ का जंप लिया है फाइनेंशियल ईयर 2023 में। तो आप समझ लीजिए डिफेंस एक्सपोर्ट में भी इंडिया बहुत आगे जा रहा है, ठीक है।
चलिए, ये था कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपको ध्यान रखने चाहिए एग्जाम में अगर आप बैठ रहे हो तो। चलिए अब एक चीज़ और हम लोग पढ़ लेते हैं, एक होता है ट्री सिटी, ठीक है। तो मुंबई को फिर से रिकॉग्नाइज किया गया है 2022 tree city of the world, TCW कहते हैं इसको, tree city of the world. Mumbai को फिर से रिकॉग्नाइज किया गया है बाय किसके द्वारा? अब आपसे ये पूछा जाएगा एग्जाम में ना कि ये tree city of the world किसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो आप ऑप्शंस में होगा, मान लीजिए एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज हो गया, एफ ए हो गया, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, तो आप कभी भी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन नहीं मा-, नहीं टिक करोगे अनलेस, तो आप कभी नहीं टिक करोगे कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया, तो ये किया जाता है United Nation Food and Agriculture Organization F A O and Arbor Day Foundation एक है ए डी एफ, उसके द्वारा कंडक्ट कराया जाता है tree city in the world programme को। इंडिया का कॉमर्शियल कैपिटल जो है मुंबई, वो इंक्लूड किया गया है वर्ल्ड ट्री सिटी 2022 के लिस्ट में। अब ये सेकंड कंसेक्यूटिव ईयर में ये प्रमोट किया गया है लगातार दूसरी बार अर्बन फॉरेस्ट्री के केस में। Tree city in the world जो है वो रिकॉग्निशन शुरू हुआ था 2019 से, और ये रिकॉग्नाइज करता है कैसे कोई एक सिटी जो है वो ग्लोबली एफर्ट लगा रहा है, स्ट्राइव कर रहा है बैलेंस बनाने में सिटी लाइफ को एंड ट्रीज एंड एनवायरनमेंट के साथ कोएग्जिस्ट करने को, ठीक है। मुंबई जो था वो tree city of the world list में 2021 में भी था, ये शेयर किया था, अ, इस ऑनर को with Hyderabad. Hyderabad and Mumbai को जॉइंट पार्टनर था, ठीक है ना, टॉपर था। इंडिया के केस में बात कर रहा हूँ मैं। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं, एक है यांगली फेस्टिवल। आपको ये फेस्टिवल के बारे में जानना चाहिए। यह सेलिब्रेट किया जाता है असम में। एक ट्राइब है तीवा ट्राइब। देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन निकल गया, एक तो आपको ये पता चल गया कि तीवा ट्राइब्स कहाँ से बिलोंग करता है, तो ये असम से बिलोंग करता है। और यांगली फेस्टिवल कौन कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, तो असम में सेलिब्रेट किया जाता है। किनके द्वारा? तो तीवा ट्राइब के द्वारा। यह एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। बेसिकली इसको किया जाता है एग्रीकल्चर के केस में, क्योंकि एग्रीकल्चर जो है ये इनकी मेजर सोर्स ऑफ इकोनॉमी है, ठीक है। यांगली फेस्टिवल के वक्त तीवस जो है वो एक बाउंटीफुल हार्वेस्ट पे एक तरीके से प्रेयर करते हैं, ठीक है। और वो ये प्रेयर इसलिए करते हैं ताकि जो क्रॉप्स हों उनको प्रोटेक्शन मिल सके, किससे? तो पेस्ट से, एंड कोई भी नेचुरल कैलमिटीज़ होता है जैसे ओले गिर गए, बारिश हो गए, उनसे बचाने के लिए, क्योंकि इनका ये सोल अर्नर है और इनका ये कह सकते हो आप कि होल इनकी जो इकोनॉमी है वो इसी पे बिलोंग डिपेंड करती है। यांगली फेस्टिवल की बात कर लें तो यह हर 3 साल पे सेलिब्रेट किया जाता है असम के केस में, असम में। और ट्राइब्स का नाम तीवा ट्राइब है। ट्राइब्स तो नेम तो आपको याद होना ही चाहिए। अब थोड़ा सा और समझ लेते हैं, अ, तीवा ट्राइब के बारे में। यह एक एथनिक ग्रुप है जो कि state of Assam and Meghalaya दोनों में मिल जाएगा आपको। कुछ part of Arunachal Pradesh and Manipur में भी आपको देखने को मिल जाएगा नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। अगर हम लोग फाउंडर की बात करें तीवा कम्युनिटी की, तो फा पुरोई इंड्रोशियन देवारी ji, who was contributed a lot in the construction of Tiwa society, ठीक है।
इन्होंने तीवा इंटरनेशनल एंथम को भी लिखा है, जिसको ओ अंगे तीवा तोशिमा भी कहते हैं। यह रिकॉग्नाइज किया गया है as a scheduled tribe ST state of Assam के अंदर में एसटी का रिकॉग्निशन इनको मिला है। ये जो तीवा ट्राइब्स हैं वो प्रैक्टिस करते हैं झूम और शिफ्टिंग कल्टीवेशन को, और ये ऑर्गेनाइज करते हैं जॉनबिल मेला हर साल। शिफ्टिंग एंड झूम कल्टीवेशन क्या होता है ये मैं आपको एक बार बता देता हूँ। इसमें क्या होता है, बेसिकली एक प्लॉट हुआ लैंड का, उसको ये लोग वहाँ पे पेड़ है मान लीजिए, उसको कट किए, वहाँ पे फार्मिंग प्रैक्टिस किए, फिर उसको बर्न किए, वो स्लैश एंड बर्न हो गया। फार्मिंग प्रैक्टिस किए, कट किए और फिर आगे बढ़े, ठीक है। एक होता है स्लैश एंड बर्न, उसमें क्या होता है, पेड़ को कट किए, फिर उसके बाद रूट्स हुआ, फिर उसमें क्रॉप वो किए, क्रॉप से जो भी चीज़ लेना था वो ले लिया, उसका फिर उसको आग लगा दिए, फिर आगे बढ़ गए किसी प्लॉट पे, ठीक है ना। तो ये था आज का हमारा current affairs. अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए you can join my Telegram channel IAS PCS simplified. आपको कोई क्वेरी है तो you can mail me at I S P simplified at the rate Gmail dot com, या फिर आप इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हो, I S P C simplified search कर लेना, आपको मिल जाएगा, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पीडीएफ आप इसकी जरूर लेना, मैं थोड़ी मेहनत से बनाता हूँ, आपको अगर इसकी पीडीएफ मिल जाए तो आप इसको यूज़ कर सकते हो डिफरेंट एग्जाम्स के पर्पज से। आपको हर एक स्टैटिक फैक्ट्स भी इसमें इंक्लूडेड मिला है, ठीक है ना। तो this is all about one first of March current affair and Odisha, for Odisha guys, Odisha people, happy Odisha day, happy Utkal Diwas to, to you all. Thank you.